हेलो दोस्तों, RajdhaniEnglishClasses में आपका स्वागत है। आज हम देखने वाले हैं story of English का Part 2। इसके पहले मैं पार्ट 1 अपलोड कर चुका हूं। अब पार्ट 1 में मैंने सीखा था कि यंगर English किस किन लैंग्वेज से है और जर्मन ट्राइब्स क्या था और जर्मन ट्राइब्स में कितने जनजातियाँ आई थी जो इंग्लैंड पर हमला की थी और एंग्लो सैक्सन किसको बोला गया और इंग्लैंड का नाम इंग्लैंड कब पड़ा। और आज हम इस वीडियो में सीखने वाले हैं कि गोल्डन एज English का कब बोला गया, किन के किसके काल में बोला गया, क्यों बोला गया गोल्डन English जो होता है। और अभी हम सीखने वाले हैं कि Old English जो होता है, Old English को हम एलियन एज बोलते हैं। और इसमें जो वर्ड जो था ना अनफेमिलियर था, मतलब इसको हम ज़्यादा विकास नहीं कर सकते हैं। इसमें जो अल्फ़ाबेट का जो यूज किया गया था ना, ये यूनिक अल्फ़ाबेट का यूज किया गया था। यूनिक का मतलब हम कह सकते हैं स्ट्रेट लाइन में लिखा जाता था, जिसका ज़्यादा विकास नहीं होता था, एकदम सीधा सीधा। और जानते हैं इसका विकास जो होता था ना, ये किसी किसी हथियार पर इसका चित्र बनाया गया, किसी कुल्हाड़ी पर इसका चित्र बनाया गया, और ज्वेलर्स जो होता है समझते ही हैं उस पर इसका चित्र बनाया गया, और छुरी पर, आरी पर, टंग, टांगी पर, इस सब का इसका चित्र ज़्यादा मिलता है। और ऐसे इसको घर तक पहुंचाया गया इंग्लैंड के, किसको, English का विकास, उसको बोला गया Old English. और इसमें स्ट्रक्चर का विकास नहीं हुआ था और न ही किसी भोकेब का विकास हुआ था। और जो भोकेब जो था ना, वो था अल्फ़ाबेट जो था वो था यूनिक अल्फ़ाबेट्स था, इससे इसको डार्क एज बोला गया, यानी Old English को ही डार्क एज बोला जाता है। ये बिहार बोर्ड में कितने बार ये क्वेश्चन पूछ चुका है, आप इसे समरी में भी इसको लिख सकते हैं। अब इसके बाद हम देखेंगे जो 5वीं शताब्दी जो था ना, 5वीं शताब्दी में जर्मन ट्राइब्स हुआ था। ध्यान दीजिएगा, जर्मन ट्राइब्स, ये है छठी शताब्दी, याद है ना जर्मन ट्राइब्स क्या था? अगर याद ना हो तो पिछले वीडियो में जाकर देख लीजिएगा, फर्स्ट वीडियो में। अब देखते हैं कि आफ्टर यानी छठी शताब्दी जो था ना, इसमें क्रिश्चियन लोग का आगमन हुआ इंग्लैंड में, और रोमन स्क्रिप्ट जो हुआ था ना वहां से ले लिया गया। यानी रोमन भी बहुत सारे शब्द हमारे English में आज भी ज्यों का त्यों मिलते हैं। और एक देश है, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर, जो फॉरेन जो देश होता है जो इंग्लैंड पर बड़ा आक्रमण किया, यानी इंग्लैंड पर एक देश आक्रमण नहीं किया था, इंग्लैंड पर बहुत सारे बार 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 इंग्लैंड को आक्रमण किया गया इंग्लैंड पर। और इंग्लैंड पर आक्रमण करने वाला अब देखिए कौन कौन आ रहा है, रोमन, रोमन था, फ्रेंच था और स्कैंडिनेवियाज था। और इन लोगों से किसी से भोकेब लिया गया, किसी से लेटर लिया गया, किसी से अल्फाबेट लिया गया। और ये जितना शब्द है ना, इस सब शब्द लिया गया कब, जब इंग्लैंड में इन्वाइटेड किया गया, आक्रमण किया गया, और तब English का विकास थोड़ा सा और ज़्यादा हुआ। कैसा हुआ? थोड़ा सा और ज़्यादा हो गया, ज़्यादा नहीं कह सकते हैं, थोड़ा सा और ज़्यादा कह सकते हैं विकास हुआ। अब देखेंगे कि जो स्कैंडिनेवियाज था और जो रोमन था, जो लैटिन भाषा था ना, आज भी शब्द देखने के लिए ज्यों का त्यों मिलता है English में। अब जैसे मैं बोलता हूँ साइंस, साइंस शब्द क्या है? लैटिन भाषा है। मेडिसिन शब्द क्या है? लैटिन भाषा। लर्निंग शब्द क्या है? लैटिन भाषा है। यानी आज भी ज्यों का त्यों लैटिन भाषा हमको देखने के लिए मिलता है। अब जो English का जो विकास था धीरे धीरे अब बढ़ता चला जा रहा है। और आज भी स्कैंडिनेविया जिसको हम कहते हैं, आज के डेट में जो देश है ना, ये है नॉर्वे, स्वीडन और डेनमार्क। और उस समय जब फिफ्थ सेंचुरी में जब नॉर्वे जब कॉन्क्वेस्ट हुआ था ना, जब तीन देश आए थे, तीन जूट, तीन, तीन जनजातियां जो आई थी वो थी एंग्लो सैक्सन जिसको बोला गया, जूट्स, एंगल्स और सैक्सन्स। वो लोग इनके क्या थे, इनके पड़ोसी थे फिफ्थ सेंचुरी से। और उन लोगों का रिश्ता जानते हैं किससे था? ब्लड और लैंग्वेज से, भाषा और खून से रिश्ता थी। और इन लोगों ने 200 वर्षों तक क्या किया, इंग्लैंड में अपना धाक समाजा। और इस धाक जमाने के बाद इंग्लैंड में जो विकास हुआ English का, धीरे धीरे और ज़्यादा होने लगा। यानी हम कह सकते हैं फिफ्थ सेंचुरी से सिक्स सेंचुरी के बाद इंग्लैंड में और ज़्यादा विकास होने लगा। किसका? English का। और वीडियो में बने रहिएगा, अभी Golden period अभी बाकी है English का। आपके VVI Bihar board के लिए एकदम VVI है Golden period, इसलिए वीडियो में वीडियो छोड़ के जाइएगा मत, और वीडियो में बने रहिएगा। जो स्कैंडिनेवियाज के जो लोग थे ना, इनको वेकिंग्स बोला गया। कितनी बार परीक्षा में पूछा, आप इसको समरी में लिख सकते हैं, इसको वेकिंग्स इस क्यों बोला गया? क्योंकि ये लोग बहुत बड़ा क्या थे, साहसी थे, समुद्र में बड़ा यात्रा करते थे लोग, और बहुत बड़ा क्या हम कह सकते हैं, मतलब अंदर से बहुत ज़्यादा मतलब इच्छा शक्ति वाले थे ये लोग, और इसलिए इनको बोला गया वेकिंग्स। क्यों इनको बोला गया? स्कैंडिनेवियाज के लोगों को बोला गया। और 8वीं शताब्दी से लेकर 11वीं शताब्दी तक इन लोगों ने इंग्लैंड में राज किया। उसके बाद हम देखेंगे जो एंग्लो सैक्सन जो थे ना, इनको अगर देखा जाए Old English का लिटरेचर देखा जाता है, अगर पूछा जाएगा Old English का जो लिटरेचर है किसका है, Old English का लिटरेचर किसका है, यह है एंग्लो सैक्सन का। ये कितने बार परीक्षा में पूछता है। और आज भी जिन शब्दों का मैं प्रयोग करता हूँ ना, जैसे कि प्रोनाउन हुआ, एडजेक्टिव हुआ, प्रीपोजिशन हुआ, ये किन शब्द से आया है? ये आया है स्कैंडिनेविया से बोरो किया गया, इनसे लिया गया है, इससे ये लिया गया है, इन शब्दों से ये लिया गया। क्या लिया गया है? आज जो हम पढ़ते हैं नाउन, क्या पढ़ते हैं? नाउन। क्या पढ़ते हैं? एडजेक्टिव। क्या पढ़ते हैं? स्ट्रक्चर वर्ड्स। इन बहुत सारे स्ट्रक्चर वर्ड जो आया ना, ये इसी देश से आया। और प्रीपोजिशन जो आज हम पढ़ते हैं ना, ये इसी का then है। और कंजक्शन, एडवर्ब और प्रोनाउंस, इतने शब्द भी हम कह सकते हैं जो इंग्लैंड जो है ना बोरो किया किससे? स्कैंडिनेविया देश से बोरो किया। तो अब इसको हम देख सकते हैं कि ब्रीफ में एक राउंड हम देख सकते हैं कि ऑब्जेक्टिव में इससे क्वेश्चन कैसे बन सकता है। देखिएगा, Old English में रूनिक अल्फाबेट्स का प्रयोग किया जाता था। रूनिक अल्फाबेट स्ट्रेट लाइन में लिखा जाता था। किस लाइन में लिखा जाता था? स्ट्रेट लाइन, सीधा लाइन में लिखा जाता था। और ये इसका प्रयोग, इसको डार्क एज बोला गया और Old English को डार्क एज बोला गया। और जो रोमन स्क्रिप्ट से बहुत सारे English में वर्ड लिया गया और स्कैंडिनेविया, फ्रेंच और रोमन ने हमला किया और इंग्लैंड में English का और वर्चस्व बढ़ गया। वहाँ पर आज भी मेडिसिन जैसे जो नाम हम पढ़ते हैं ना, ये सब लेटिन भाषा ज्यों का त्यों English में रह गया आज भी। और नॉर्वे और डेनमार्क और स्वीडन जो आज देश जो देखते हैं, ये सब देश आज जो था, आज के डेट में जो एंग्लो सेक्सन जो थे उस समय पाँचवीं शताब्दी में, ध्यान रखिएगा पाँचवीं शताब्दी में जर्मन जब ट्राइब्स हुआ था तब वो लोग का दोस्त थे और उन लोग का रिश्ता ब्लड और भाषा से था, यानी लैंग्वेज से था, हम कह सकते हैं। और उसके बाद इसको Old English का लिटरेचर जो होता है ना, Old English का लिटरेचर जो होता है वह एंग्लो सेक्सन को कहा जाता है। तो वीडियो में अभी आगे बन रहिएगा। अब हम देखेंगे कि golden period of Old English, यानी Golden period किसको बोला जाता है, Golden period किसको बोला जाता है। जो ये है ना golden period of Old English, आपके एग्जाम में कितने बार आ चुका है कि क्यों बोला जाता है golden period of Old English को ही बोला जाता है। और ये क्यों बोला जाता है Golden period Old English में, कब बोला जाता है? तो किंग्स अल्फ्रेड एक राजा, एक राजा था और ये बहुत बड़ा एक विद्वान थे, स्कॉलर थे और लॉ गिवर भी थे और रूलर भी थे और सोल्जर भी थे। और ये बहुत बड़ा विद्वान जो थे ना, ये इंग्लैंड में जब आए, इंग्लैंड में जब आए इन्होंने, तो वहाँ पर बहुत सारे लेटिन जो वर्ड था, लेटिन वर्ड जो था, इन सारे शब्दों को वेस्ट सेक्शन में कन्वर्ट किए। और आपको मालूम होना चाहिए जो वेस्ट सेक्शन में जो कन्वर्ट किए ना, यही मेरा इंग्लैंड का भाषा था। किसका? इंग्लैंड का भाषा, English, जिसको हम English बोलते हैं। और किंग्स अल्फ्रेड ने अपने राज दरबार लगाया इंग्लैंड में और वहाँ पर बहुत सारे स्कॉलर को विदेशों से बुलाया। और जब विदेशों से उन्होंने बहुत सारे स्कॉलर को जब बुलाया ना, तो खुद उसने भी बैठा उसमें और सारे लेटिन वर्ड को उन्होंने वेस्ट सेक्शन में यानी अंग्रेजी में उसको कन्वर्ट करवाया। और इस समय ही English का Golden period कहा गया, यानी English में बहुत सारे वर्ड यहाँ पर लेटिन भाषा से कन्वर्ट करके English में लाया गया। किनके द्वारा? किंग्स अल्फ्रेड के द्वारा। और बहुत बड़े स्कॉलर थे, बहुत बड़ा विद्वान थे और विद्वानों को फॉरेन कंट्री से इन्होंने विदेशों से बुलाया था इसको ट्रांसलेट करवाने के लिए।
ये लाइन आपको याद रखिएगा, आपके बिहार बोर्ड में ये पूछ सकता है ऑब्जेक्टिव में। उसके बाद first, the first book of English prose, इनका जो था first book of English prose जो था द एंग्लो, ध्यान दीजिएगा यहाँ पर शब्द पर ध्यान दीजिएगा, द एंग्लो सैक्सन क्रोनिकल। आपसे पूछेगा English का फर्स्ट प्रोज का नाम बताइए, फर्स्ट बुक प्रोज का नाम बताइए, तो वो नाम क्या है? द एंग्लो सैक्सन क्रोनिकल। ये बात दिमाग में रखिएगा, ये ऑब्जेक्टिव यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि फर्स्ट English प्रोज का नाम क्या है। Old English में जो लिटरेचर का जो विकास हुआ था, थोड़ा सा जो हुआ था, प्रोज का जो विकास हुआ था, उसमें फर्स्ट प्रोज का नाम क्या है? द एंग्लो सैक्सन क्रोनिकल। और किसके शासक काल में आया? ये आया किंग्स अल्फ्रेड का शासनकाल में, और इसको ही Golden period बोला गया। और इसको Golden period इसलिए बोला गया क्योंकि बहुत लैटिन वर्ड को इन्होंने वेस्ट सेक्शन एंड English में इन्होंने बदलाव किया, चेंज किया। उसके बाद इनके काल में और भी देखा जाता है कि जो मिस्क्रिप्ट, जो Old English में जो पोइट्री रहा, बहुत कम विकास हुआ था पोइट्री का, थोड़ा बहुत विकास हुआ था इसमें। और उसमें जो पहला जो अभी चार्ट देखने के लिए हमको मिलता है वो story of English किताब में द जूनियस एस्ट्रनर्स और व्हीकल्स और ब्लूम्स जो, जो बुक था, ये पोइट्री इनका है। और ये पोइट्री जो छपा और Old English में जो लिटरेचर का जो विकास हुआ था ज़्यादा नहीं हुआ था, इसलिए यहाँ पर अभी एक ही प्रोज अभी देखने के लिए मिला जिसका नाम था, बार बार मैं बोल रहा हूँ, द एंग्लो सैक्सन क्रोनिकल। किनके शासनकाल में आया था? किंग्स अल्फ्रेड। इन्हीं का ये पब्लिश किया हुआ ये प्रोज रहा। अब हम आगे देखेंगे कि एक हजार छियासठ एडी में, ध्यान देंगे, एक हजार छियासठ एडी में जो Old English जो था ना, इसका विकास थोड़ा थम गया। और इसलिए इसका विकास थोड़ा थम गया क्योंकि इस समय नॉर्मन कंक्वेस्ट हुआ था। अब बड़ा दिलचस्पी रहा होगा, सुनिए ध्यान से। नॉर्मन कंक्वेस्ट जो हुआ था ना, ध्यान दीजिएगा, नॉर्मन कंक्वेस्ट क्या था? नॉर्मन कंक्वेस्ट ये इलेवेंथ सेंचुरी में विलियम जो था एक राजा था, ध्यान दीजिएगा, विलियम एक राजा था। नॉर्मन कंक्वेस्ट में जब हुआ था और वो इंग्लैंड पर क्या किया, इनवाइट, हमला किया। और उस समय फ्रेंच के सैनिकों से के साथ आकर इन्होंने इंग्लैंड पर हमला किया था। किस सैनिकों के साथ? फ्रेंच के सैनिकों के साथ विलियम जो था, ये नॉर्मन कंक्वेस्ट जब हुआ था, आपसे कई बार एग्जाम में पूछ देता है कि नॉर्मन कंक्वेस्ट के बारे में एक्सप्लेन कीजिए, समराइज कीजिए, तो आपको बताना पड़ेगा नॉर्मन कंक्वेस्ट जो हुआ था उसमें विलियम एक राजा था जो आया था और फ्रेंच के सैनिकों के साथ आया था और इंग्लैंड पर आक्रमण किया। और यहाँ पर क्या हुआ, इंग्लैंड में आक्रमण करने के बाद इंग्लैंड के जो लोग थे वहाँ पर फ्रेंच भाषा का प्रयोग ज़्यादा होने लगा और उन्होंने मार काट करके इस पर आक्रमण करके यहाँ पर इन्वाइट करके इंग्लैंड पर जो English जो अभी निकला हुआ था ना, अभी English निकला ही अभी था, English का वर्ड अभी आया ही था, अभी ज़्यादा अभी इंग्लिश विकास नहीं हुआ था, अभी हो ही रहा था विकास इंग्लिश का, तब तक इंग्लैंड पर आक्रमण करके फ्रेंच के सैनिकों के साथ विलियम जो नॉर्मन कॉन्क्वेस्ट हुआ था उसमें इस पर आक्रमण करके इंग्लैंड का सारा भाषा बदलने का प्रयास किया। किस भाषा में? फ्रेंच भाषा में। और ये जो नॉर्मन के लोगों को इंग्लिश में कोई भी रुचि नहीं थी, याद रखिएगा, ये पूछेगा नॉर्मन कंक्वेस्ट में जब हुआ तो इंग्लिश का विकास यहाँ क्यों थम गया, क्योंकि इन लोगों को इंग्लिश में कोई रुचि नहीं थी, इन लोगों का सिर्फ फ्रेंच भाषा में रुचि थी। और वही फ्रेंच जो भाषा था इन लोगों का, वो क्या किया कि इंग्लैंड जो इंग्लैंड जो इंग्लैंड है ना उस पर इंग्लिश को हटाकर वहाँ थोप दिया गया फ्रेंच भाषा। और फ्रेंच भाषा जो था ये उन लोगों को लिए बोला गया, जैसे कि कोर्ट हुआ, जस्टिस हुआ, स्कूल हुआ, ऑफिस हुआ, पॉलिटिक्स हुआ, इस सब जगह से ना ध्यान रखिएगा, स्कूल से, कोर्ट से, जस्टिस से, ऑफिस से, सब चीज़ों से हटा दिया गया। और क्या हटा दिया गया, इंग्लिश लैंग्वेज हुआ ना उसको हटा दिया गया और वहाँ पर फ्रेंच लैंग्वेज लाकर लागू कर दिया गया। अब ये जो फ्रेंच लैंग्वेज जो लागू हुआ ना, ये बड़े बड़े ऑफिस में, छोटे छोटे ऑफिस में या स्कूलों में, ऑफिस दफ्तर, यहाँ के भाषा को बदल दिया गया। क्योंकि इतिहास गवाह है, कहीं भी आक्रमण कोई होता है ना, कोई भी मतलब नॉर्मन कंक्वेस्ट जैसा और भी हमला देखा जाता है तो सबसे पहले भाषा पर उसका प्रभाव ज़्यादा पड़ता है। और सबसे पहले इन्होंने विलियम जो था ना, सबसे पहले भाषा को बदलना चालू किया। जो इंग्लैंड में अब सेल्टिक से इंग्लिश हुआ था, इंग्लिश से इन्होंने फिर फ्रेंच में आ गया लेकर के, और फ्रेंच में court, justice, school, office, politics, सारा जो लेवल का जो होता है स्टेज का, सबका लैंग्वेज बदल कर फ्रेंच कर दिया। तो अब देखा जाएगा कुछ दिनों तक ये चला इसका शासनकाल। और ये जो इंग्लैंड का जो भाषा जो थी ना, अभी इंग्लिश अभी चल ही रही थी, लेकिन वो इंग्लिश गांव में चल रही थी। जो विलेज हुआ करता था छोटा मोटा, जहाँ लोग छोटे छोटे जो लोग हुआ करते थे, बड़े बड़े जो लोग हुआ थे वहाँ नहीं, छोटे दुबके जो लोग हुआ करता था ना, वहाँ इंग्लिश का वर्चस्व अभी भी जारी था। लेकिन ऑफिस में जाइए तो फ्रेंच मिलता था, स्कूल में जाइए तो फ्रेंच पढ़ने के लिए मिलता था, किसी दफ्तर में जाइए तो वहाँ फ्रेंच था, किसी पॉलिटिशियन के पास वहाँ फ्रेंच था, जस्टिस के पास जाइए वहाँ भी फ्रेंच मिलता था। लेकिन अभी भी देखिएगा वहाँ का जो भाषा था, अभी इंग्लिश का प्रभाव खत्म नहीं हुआ था। इस तरह इंग्लिश को यहाँ पर दबा दिया गया, और ये जो इंग्लिश को यहाँ दबा दिया गया तो इसी को बोला जाता है नॉर्मन कंक्वेस्ट। और यहीं पर विलियम आया था जो आक्रमण किया था। अब आपको ये समझ में आ रहा होगा कि नॉर्मन कंक्वेस्ट क्या है। आपके एग्जाम में VVI है Bihar board 10+2 के लिए story of English में जो 10 मार्क्स का पूछता ऑब्जेक्टिव। उसके बाद आप देखेंगे कि 1000 एडी, ध्यान दीजिएगा 1000 एडी में Old English जो होता है ना, धीरे धीरे मोशनलेस हो गया। अच्छा ये बताइए मोशनलेस क्यों हुआ?
मोशनलेस क्यों हुआ? क्योंकि यहाँ पर नॉर्मन कंक्वेस्ट हुआ था। नॉर्मन कंक्वेस्ट में फ्रेंच भाषा का यूज ज़्यादा किया गया, आ रहा समझ ना, और इसलिए यहाँ पर English एक हज़ार छाछठ में क्या हो गया, मोशनलेस हो गया, यानी English जो होता है रुक गया। और इसके बाद धीरे धीरे कुछ दिनों के बाद, कुछ समय के बाद जब टाइम बीतता गया तो वहां पर इंटर मैरिज होना चालू किया। इंटर मैरिज का मतलब समझ रहे हैं ना, मतलब अब जो, जो नॉर्मन कंक्वेस्ट जो हुआ था, विलियम जो थे, उन लोग जो फ्रेंच लोग थे वो लोग फ्रेंच भाषा बोलते थे लोग, छोटे छोटे जो इंग्लैंड के जो लोग थे वो English बोलते थे लोग। अब धीरे धीरे सब में बातचीत होने लगी और शादी विवाह होने लगा, जिसको बोला था इंटर मैरिज। और उसके चलते फिर से इंग्लैंड में फिर से धीरे धीरे English का शुरुआत होने लगा। और जब ये जो नॉर्मन कंक्वेस्ट हुआ था ना, अब धीरे धीरे English का जब शुरुआत हुआ तो वहाँ पर फ्रेंच भाषा का प्रयोग हटा दिया गया। जैसे यहाँ पर कोर्ट, जस्टिस, स्कूल, ऑफिस और पॉलिटिशियन सारा जगह फ्रेंच लागू कर दिया गया, English को हटा करके। अब इंटर कास्ट कुछ दिनों के बाद जब हुआ तो वहां पर कोर्ट, जस्टिस, स्कूल, ऑफिस सभी जगह फ्रेंच भाषा को हटा दिया गया और वहां पर लागू किस भाषा को कर दिया गया, अब हम कह सकते हैं यहाँ पर English का प्रयोग कर दिया गया। याद रखिएगा किसका, English भाषा का फिर धीरे धीरे प्रयोग करने लगा लोग। और वहां पर ये सब करते करते डेढ़ सौ सालों तक कम से कम यहाँ पर English का विकास धीरे से रुक गया और फिर English का विकास डेढ़ सौ सालों के बाद हुआ। तब यहाँ से Old English यहाँ से समाप्त हुआ। उसके बाद आगे जो होता है जो मिडिल English आएगा। अब थोड़ा देखेंगे यहाँ पर, इसको हम ओवरव्यू के माध्यम से देख लेंगे कि आप इस वीडियो में जो सीखे तो ऑब्जेक्टिव किस तरह आ सकता है। तो यहाँ पर Golden period किसको बोला गया, तो किंग्स अल्फ्रेड के काल को Golden period बोला गया। और इसलिए बोला गया क्योंकि बहुत बड़े स्कॉलर थे, बहुत बड़ा विद्वान थे। और उसके बाद किंग्स अल्फ्रेड ने बहुत सारे ट्रांसलेट करवाए लेटिन वर्ड का। ध्यान दीजिएगा, ये कई बार एग्जाम पूछ चुका है किस वर्ड का, तो लेटिन वर्ड का ये ट्रांसलेट करवाए। और वहां पर इंग्लैंड में पर्याप्त मात्रा में स्कॉलर नहीं थे, विद्वान नहीं थे, तो इन्होंने विदेशों से बहुत सारे स्कॉलर को बुलवाकर लेटिन शब्द को वेस्ट सेक्शन में बदला दिया। वेस्ट सेक्शन क्या पता है? वेस्ट सेक्शन English शब्द को ही बोलते हैं। आपको पता होगा जर्मन जब कंक्वेस्ट हुआ था वहां पर वेस्ट सेक्शन जो आए थे ना, इन्हीं का भाषा English था। उसके बाद फर्स्ट बुक, कई बार याद रखिएगा, बार बार मैं रिकॉल करा रहा हूँ, फर्स्ट बुक जो था ना, जो प्रोज का, ये किंग्स अल्फ्रेड के द्वारा ही पब्लिश किया गया था और उसका नाम था the Anglo Saxon Chronicle. The Anglo Saxon Chronicle. और याद रखिएगा एक हजार छियासठ एडी में नॉर्मन कंक्वेस्ट हुआ था, वह विलियम के द्वारा हुआ था। और ये इंग्लैंड पर आक्रमण किया किसके, किस, किन सैनिकों के द्वारा, फ्रांस के जो सैनिक, जो सैनिक थे उनके द्वारा इन्होंने किया था। और उसके बाद अंतर्जातीय, उनके बाद क्या हुआ कि नॉर्मन जो लोग थे ना, ये लोग पसंद नहीं करते थे English को, और यहाँ पर दबाव किसको दे दिया गया, English को दबाया गया और फ्रेंच को पसारा गया, और फ्रेंच जब निकला तो English को सारा कोर्ट जस्टिस स्कूल को सबसे गायब कर दिया गया और यहाँ पर एक हज़ार एडी में फिर English मिशन लेस हो गया। इसके बाद इंटर इंटरकास्ट मैरिज होने के बावजूद हमारा जो English है, जो इंग्लैंड का जो English है, वो फिर वहाँ से शुरुआती पकड़ लिया। तो यहाँ तक ध्यान दीजिएगा कि डेढ़ सौ सालों तक English का जो हुआ, फिर बाद में शुरुआत हुआ डेढ़ सौ सालों के बाद। तो अगर ये वीडियो आपको समझ में आया होगा तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें और दोस्तों में पूरा आप शेयर करें। फिर मिलते हैं हम अगले वीडियो में।